Hello बच्चों, आप सभी को Talent Institute में स्वागत है। तो बच्चों, DU/SOL Important Notes BA program BA honours 3rd semester 2nd year history. Question है, दिल्ली सल्तनत में इक्ता प्रणाली के क्रमिक विकास का आलोचनात्मक विश्लेषण करें। तो बच्चों, अब आप लोगों को, आप लोगों का पेपर होगा, अ, मार्च में, यानी 15 मार्च से शायद स्टार्ट है। तो आप लोग अब पढ़ना स्टार्ट कर दो। अ, बहुत सारे वीडियो अपलोड है और सारे ऑनर्स, अ, सारे ऑनर्स का, सारे सब्जेक्ट का है। हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, इकोनॉमिक्स का भी बन रहा है। तो सबका हिंदी, इंग्लिश सबका बन रहा है। तो आप लोग जो भी है क्वेश्चन पहले इसको देखा करिए, ओके। तो जो भी बच्चे नए आ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें वीडियो को, ताकि वीडियो बनाने में हम लोग को अच्छा लगे, ओके। तो चलिए हम लोग इसका आंसर देखते हैं। तो ये रहा, देखिए, दिल्ली सल्तनत में इक्ता प्रणाली में क्रमिक विकास का आलोचनात्मक विश्लेषण करें। तो यहाँ पे आंसर है, देखिए, तेरहवीं सदी की शुरुआत में तुर्कों ने भारत के अनेक छोटे स्थानीय राजाओं का अंत कर दिया। ठीक है, तेरहवीं सदी की शुरुआत में ही तुर्कों ने भारत के अनेक छोटे स्थानीय राजाओं का कर दिया, अंत कर दिया, यानी मार दिया। तुर्क शासकों ने राज्य का सुदृढ़ीकरण करने के लिए अपने अमीरों को नगद वेतन के स्थान पर राजस्व अधिकार का आवंटन किया। अब देखिए, तुर्क शासक जो था वो राज्य के सुदृढ़ीकरण यानी बढ़ावा देने के लिए अपने अमीरों को नगद, अ, वेतन के स्थान पर राजस्व अधिकार का आवंटन किया। इसे ही इक्ता व्यवस्था कहा जाता है। तो इसे ही, इसे ही क्या कहा गया भाई, इक्ता व्यवस्था कहा गया। और भी इसके बारे में लिखा गया है कि दिल्ली सल्तनत में दिन प्रतिदिन नए नए राज्यों का उदय हो रहा था, जिसके कारण दिल्ली सल्तनत का विस्तार हो रहा था। ठीक है ना, दिल-, दिल्ली सल्तनत में दिन प्रतिदिन नए नए राज्यों का हो रहा था, उदय हो रहा था, जिसके कारण दिल्ली सल्तनत का विस्तार हो रहा था। धीरे धीरे दिल्ली सल्तनत इतना बड़ा हो गया कि इस पर अकेले शासन करना असंभव, संभव नहीं था। ठीक है ना, असंभव था। ठीक है ना। अतः इल्तुतमिश ने, इल्तुतमिश ने दिल्ली साम्राज्य को कई छोटे-छोटे क्षेत्रों में विभक्त कर दिया, यानी विभाजित कर दिया। इन भागों को ही इक्ता कहा गया। ठीक है ना, जो भी, अ, छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड किया, अ, दिल्ली राज्य को, बहुत सारे राज्य को, तो इसे ही क्या कहा गया, इक्ता कहा गया। तथा इन क्षेत्रों पर शासन करने वाले अधिका-, अधिकारी को इक्तेदार कहा गया। और जिस, जो अधिकार, अधिकारी इन क्षेत्रों में अगर शासन जो कर रहा है उसको हम इक्तेदार कहा गया उस समय। ठीक है ना।
सल्तनत काल में मानक प्रांतीय प्रशासन की स्थापना नहीं हो पाई थी, ठीक है ना। सल्तनत काल में मानक प्रांतीय प्रशासन की स्थापना नहीं हो पाई थी। मानक प्रांतीय प्रशासन पहली बार अकबर के समय हुई थी। देखिए मानक प्रांतीय प्रशासन कब हुई थी? सबसे पहले अकबर के समय हुई थी। इस काल में प्रांतीय व्यवस्था व्यवस्थित तरीके से स्थापित नहीं हो पाई, ठीक है ना। इस काल में क्या हुआ, प्रांतीय व्यवस्था व्यवस्थित तरीके से स्थापित नहीं हो पाई थी। इब्न बतूता के अनुसार परगने के नीचे हंड सौ या चौरासी गांवों का प्रमुख सदी सदी कहलाता था, ठीक है ना। इब्न बतूता के अनुसार कहा गया कि सौ या चौरासी गांवों को प्रमुख सदी कहलाता था। इसका प्रमुख कौन होता था? चौधरी होता था। इब्न बतूता मोहम्मद बिन तुगलक के समय में भारत आया था। इब्न बतूता किसके समय भारत आया था? बि, मोहम्मद बिन तुगलक। इक्ता प्रणाली का प्रारंभ देखिए कैसे हुआ। इक्ता व्यवस्था की शुरुआत भारत से बाहर फारस, ईरान क्षेत्र तथा पश्चिम एशिया में हो चुकी थी। इक्ता व्यवस्था की शुरुआत भारत से पहले कहाँ पे हो सके हो, हो गया था? फारस, ईरान क्षेत्र तथा पश्चिम एशिया में हो चुकी थी। भारत में मोहम्मद गौरी द्वारा कुतुबुद्दीन ऐबक को हांसी यानी हरियाणा का क्षेत्र इक्ता के रूप में दिया गया। पहला इक्ता था, ठीक है ना। पहला जो इक्ता किसको दिया गया? हांसी उस समय बोला गया, हरियाणा को इस क्षेत्र को दिया गया था। इसके कुछ समय बाद मोहम्मद गौरी द्वारा उच्च सिंध का क्षेत्र इक्ता के रूप में नसीरुद्दीन कबूच कुबाचा को दिया गया, ठीक है ना। इसके कुछ समय बाद ही मोहम्मद गौरी द्वारा उच्च सिंध का क्षेत्र इक्ता के रूप में नसीरुद्दीन कुबाचा को दिया गया। लेकिन प्रशासनिक रूप से इक्ता की स्थापना इल्तुतमिश द्वारा की गई। लेकिन कहा गया लेकिन प्रशासनिक रूप से इक्ता की स्थापना इल्तुतमिश द्वारा ही दी गई है, की गई है। इल्तुतमिश ने इक्ता प्रणाली का प्रारंभ की, ठीक है ना। इल्तुतमिश ने ही इक्ता प्रणाली का किया गया प्रारंभ किया था, शुरुआत किया था। अब इक्ता प्रणाली की आवश्यकता, अब इक्ता प्रणाली की आवश्यकता क्यों पड़ी? तो इक्ता प्रणाली की शुरुआत आरंभिक तुर्की सुल्तानों की आवश्यकता से हुई। इक्ता प्रणाली की शुरुआत कौन किया? आरंभिक तुर्की सुल्तानों की आवश्यकता से हुई। राजधानी से दूर स्थित सल्तनत के वे क्षेत्र जिनसे राजस्व वसूली आसानी से न हो, सुल्तान द्वारा इक्ता के रूप में दी जाने लगी, ठीक है ना। अब जो थोड़ा सा दूर दराज का जो राज्य था उसमें राजस्व वसूली उतना आसानी से नहीं हो पाता था, तो इसे छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड करके और वहाँ पे लोगों को तैनाती कर दिया गया कि आपका ये इलाका है, आप यहाँ से वसूली करके दीजिए। इसे ही इक्ता कहा गया, ठीक है। ये इक्ताएं सुल्तान की प्रशासनिक और सैनिक सेवा करने के बदले में प्रदान की जाती थी। ये इक्ताएं सुल्तान की प्रशासनिक और सैनिक सेवा करने के बदले में प्रदान की जाती थी।
इस प्रकार सुल्तानों ने इक्ताएँ बांटकर सीमावर्ती क्षेत्रों में सल्तनत का प्रभाव स्थापित किया तथा नियमित रूप से राजस्व भी वसूला। दूसरी तरफ़ संबंधित अधिकारी को अपने अधीन एक क्षेत्र मिला, जिसमें अपनी योग्यता के अनुसार अनुरूप वह राजस्व प्राप्त कर सकता था। इल्तुतमिश ने गंगा यमुना दो आब में हिंदू जमींदारों की शक्ति को तोड़ने के लिए सम्मी तुर्की अमीरों को 2000 इक्ताएँ बांटी, ठीक है ना? कितना इक्ताएँ इक्ताएँ बांटी थी? 2000 इक्ताएँ बांटी थी। इक्ता दो प्रकार की होती थी। पहली, बड़ी इक्ता, ऐसी क्षेत्र महत्वपूर्ण अमीरों व सेनाधिकारियों को दिए जाते थे, दिए जाते थे। बड़ी इक्ता किसको दिए जाते थे भाई? जो अमीर और सेनाधिकारियों को दिए जाते थे। ये इक्तादार, इक्ता भूमि में राजस्व वसूली के साथ साथ सैनिकों और प्रशासनिक कर्तव्य भी करते थे। ये राजस्व वसूली तो करते ही थे, लेकिन सैनिक और प्रशासनिक कर्तव्य भी करते थे। नेक्स्ट, दूसरा छोटी छोटी इक्ता, ये सामान्यतः वेतन के रूप में सैनिकों को प्रदान की जाती थी। इनसे संबंधित इक्तेदार केवल राजस्व वसूली करता था। इनके संबंधित जो भी था वो सिर्फ़ राजस्व वसूली करता था। अब इक्तेदार के कार्य क्या थे? लगान वसूल करना, सैनिक व्यवस्था करना, शांति स्थापना करना, ये इक्तेदार का कार्य था। इक्तेदार अपने इक्ता में प्रशासनिक व सैनिक कार्यों को पूरा करता था। इक्ता से प्राप्त राजस्व में से अपना वेतन तथा प्रशासनिक व सैनिक खर्च निकालकर शेष रकम को सुल्तान के राजकोष में जमा करता था। इस शेष रकम को फवाजिल कहते थे, इसको कहा फाजिल, ठीक है ना, फवाजिल कहते थे। इक्तेदार अपने इक्ता से इक्ता में सुल्तान के नाम से शासन करता था। उसका पद वंशानुगत नहीं था तथा इक्तेदार को सिक्के चलाने का अधिक अधिकार भी नहीं था। इक्तेदार का तो सिक्के चलाने का कोई भी अधिकार नहीं था। इक्तेदार का पद हस्तांतरणीय होता था। समय समय पर सुल्तान इक्तेदारों को हस्तांतरण करता था। यहाँ पर इक्तेदार पर सुल्तान, इक्तेदार का होता था समय समय पर बदलते रहता था, ठीक है ना, वो सुल्तान द्वारा चुनाव होता था। का अधिकार झलक रहा है। इस प्रकार राजपूत कालीन सामंती पद्धति में सुल्तान का अपने इक्तेदारों पर अधिक नियंत्रण था। फिरोज तुगलक ने इक्तेदार का पद वंशानुगत कर दिया था। फिरोज जो तुगलक था, तुगलक था वो इक्तेदार को क्या कर दिया था? वंशानुगत, यानी जो इक्तेदार है उसका बेटा, उसका बेटा, उसका बेटा, यानी वंशानुगत कर दिया था। ये अपने से हटाया, हटाता नहीं था फिरोज तुगलक। अब इक्तेदारी इक्तेदारी प्रणाली के दोष देखिए क्या है। इक्तेदार सामान्यतः इक्ता की आय व खर्च में हेराफेरी का भ्रष्ट कर भ्रष्टाचार करते थे। अब इक्तेदार सामान्यतः क्या करते थे? इक्ता की आय व खर्च में हेराफेरी करके भ्रष्टाचार करते थे। इसे रोकने के लिए तथा इक्तेदारों पर नियंत्रण स्थापित करने हेतु अलग अलग सुल्तानों ने अलग अलग कदम उठाए। जैसे बलबन ने ख्वाजा नामक अधिकारी नियुक्त किया जो इक्ता भूमि की आय का आकलन करता था। अब देखिए, बलबन ने ख्वाजा नामक अधिकारी नियुक्त किया जो इक्ता भूमि की आय के क्या करता था? आकलन करता था। अलाउद्दीन ने इक्तेदार के स्थानांतरण पर बल दिया तथा तीन वर्ष से अधिक किसी इक्तेदार को एक इक्ते में नहीं रखा, ठीक है ना, वो बदलते रहता था, ठीक है ना, इक्तेदार इक्तेदार के जगह को। इसके अलावा उसने इक्ता प्रणाली में केंद्रीय प्रशासन के हस्तक्षेप को बढ़ाया और केंद्रीय प्रशासन के हस्तक्षेप को क्या कर दिया? बढ़ावा दिया। गयासुद्दीन तुगलक ने इक्तेदार की व्यक्तिगत आय तथा उसके अधीन सैनिकों का वेतन अलग अलग रूप से निर्धारित कराया। वसालत ए हसम सैनिकों के वेतन का रजिस्टर ये होता था, ठीक है ना, कौन सा? वसालत ए हसम सैनिकों के वेतन का रजिस्टर होता था। नेक्स्ट है, मोहम्मद बिन तुगलक ने इक्तेदारों पर अत्यधिक अत्यधिक नियंत्रण लगाया, ठीक है ना। मोहम्मद बिन तुगलक था जो इक्तेदारों पर क्या किया? अधिकतर नियंत्रण लगाया। उसने इक्तेदारों के समक्ष इक्ता क्षेत्र में अमीर नामक अधिकारी को नियुक्त किया जो इक्ता का प्रशासन चलाता था। अब ये क्या कर दिया भाई? अमीर नामक अधिकारी को नियुक्त किया जो कि इक्ता प्रशासन चलाता था, जबकि वसूली का अधिकार इक्तेदार के पास बने रहने दिया, जबकि वसूली जो करता था इक्तेदार उसी के पास रहने दिया। इसी प्रकार मोहम्मद बिन तुगलक ने इक्तेदारों के अधीन सैनिकों को केंद्रीय खजाने से नगद वेतन देने की घोषणा की। इसी प्रकार मोहम्मद बिन तुगलक ने इक्तेदार के अधीन, इक्तेदारों के अधीन ही सैनिकों को, जो भी सैनिक जो थे वो केंद्रीय खजानों से नगद वेतन देने की घोषणा कर दिया। इस अत्यधिक नियंत्रण के कारण इक्तेदारों ने मोहम्मद बिन मोहम्मद बिन तुगलक के समय अनेक विद्रोह किए, ठीक है ना। इस अत्यधिक नियंत्रण के <clears throat> कारण ही इक्तेदारों ने मोहम्मद बिन तुगलक के समय क्या कर दिया? अनेक विद्रोह किए। इक्तेदारी प्रणाली से संबंधित महत्वपूर्ण बातें जो परीक्षाओं में कई बार पूछी गई है। अब देखिए यहाँ पे कई बार पूछे जाने वाले यहाँ पे फिरोज तुगलक के समय में इक्तेदारों का पद वंशानुगत कर दिया गया। वंशानुगत इसी के काल तक रहा, बाद में नहीं। किसके काल तक रहा? बस फिरोज तुगलक के समय। इक्तेदार या इक्ता प्रथा को प्रशासनिक रूप इल्तुतमिश ने दिया था। कौन दिया था? इक्तेदार या इक्ता प्रथा को प्रशासनिक रूप इल्तुतमिश ने दिया था तथा उसने पद का स्थानांतरित रखा था। लोदी काल में इक्तेदार का वजह वजहदार कहा जाता था, ठीक है। लोदी काल में इक्तेदार को क्या कहा जाता था? वजहदार कहा जाता था।
तो यहीं पे समाप्त हो गया बच्चों। तो आप लोग इसको अब पढ़िए और इसमें से अपना नोट्स बनाइए, और आप लोग का मार्च में ही पेपर होने वाला है तो आप लोग अब पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। बहुत सारा है, DU/SOL के प्लेलिस्ट में जाइए, आप लोग चेक करिए क्वेश्चन और आप लोग पढ़िए, ताकि आप लोग एक बार पढ़े रहोगे तो पेपर के दिन आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं होगा, तुरंत निकालो और लिख लोगे उस समय। ठीक है, तो फिर मिलते हैं अगले अपडेट के साथ। ओके बच्चों, थैंक यू सो मच बच्चों।